यूपी विधानसभा चुनाव के दौरान दो अच्छे लड़के सुर्खियों में आ गए थे। बीजेपी को ये दोस्ती गंवारा नहीं हुई थी। उसके बाद दोनों अच्छे लड़कों में कुछ दूरियाँ बढ़ गई थी। लेकिन अब यूपी वाले अच्छे लड़के को दिल्ली वाला अच्छा लड़का फिर से अच्छा लगने लगा है। क्या है पूरा माजरा मैं आपको बताऊँगा। मैं हूँ विद्याशंकर तिवारी, इंडिया न्यूज़ के डिजिटल चैनल इन खबर के लिए। दरअसल यूपी के अच्छे लड़के यानी कि सपा प्रमुख अखिलेश यादव जब से तीन राज्यों का विधानसभा चुनाव परिणाम कांग्रेस के पक्ष में आया है, तब से उनके रुख में थोड़ा बदलाव हुआ है। अदरवाइज आपको याद होगा कि जब तीन राज्यों का विधानसभा चुनाव चल रहा था, खासतौर से मध्य प्रदेश में, और कांग्रेस के साथ उनका समझौता नहीं हुआ था, तो उन्होंने कुछ रूखा व्यवहार किया था और कहा था कि कांग्रेस समझौते कांग्रेस ने समझौते में देर कर दी। लेकिन जैसे ही पांच राज्यों में से तीन राज्य यानी कि मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के फैसले कांग्रेस के पक्ष में आए और वहाँ पे कांग्रेस का संघर्ष दिखा, उसके बाद से कुछ उनके रुख में बदलाव आया। पहले बसपा सुप्रीमो मायावती ने और उसके बाद जो है सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने मध्य प्रदेश में कांग्रेस को समर्थन देने का ऐलान किया। दरअसल राहुल गांधी ने इन राज्यों के चुनाव में बहुत ज़मीन पे जाकर जो मेहनत की है वो तो की ही है, ख़ास तौर से जो मौजूदा माहौल है उसमें कार्यकर्ताओं में कॉन्फिडेंस ले आने के लिए और उनसे जुड़ने के लिए एक ऐप का प्रयोग किया था, उसका नाम है शक्ति। उस ऐप के जरिए चुनाव के बाद जो है, चुनाव से पहले तो कार्यकर्ताओं से बातचीत करते ही रहे, चुनाव के बाद भी मुख्यमंत्री कौन हो इसके लिए उस ऐप के जरिए उन्होंने कार्यकर्ताओं की सलाह ली और उनसे कांटेक्ट किया था उस उस शक्ति ऐप के जरिए। अब अखिलेश यादव भी उसी उसी तरह के ऐप के जरिए अपने कार्यकर्ताओं के संपर्क में आना चाहते हैं, चूँकि वो जान गए हैं कि बीजेपी को मात देने के लिए सांगठनिक स्तर पे बहुत ज़्यादा मजबूत होना जरूरी है, बूथ मैनेजमेंट जरूरी है, जो कि राहुल गांधी ने इन तीन राज्यों में किया। राहुल गांधी के कार्यकर्ताओं ने, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने किया। उसी तर्ज पे सपा भी जब चाहती है कि विरोधियों को मात दें, विरोधी से मतलब बीजेपी से है कि बीजेपी को मात देने के लिए बूथ मैनेजमेंट और कार्यकर्ता जरूरी है और कार्यकर्ताओं में उत्साह और उनका मनोबल बढ़ाना जरूरी है। लिहाजा वो भी कुछ इसी तरह का ऐप बनवा रहे हैं और जो है क्षेत्रवार जो है अपने पदाधिकारियों की ड्यूटी लगा रहे हैं कि आप जो है ऐसे कार्यकर्ताओं के टच में रहेंगे और मैं भी बीच-बीच में रैंडमली जो है कार्यकर्ताओं के संपर्क में आऊँगा और उनसे बात करूँगा इस ऐप के जरिए। तो इस तरह से कुछ अखिलेश यादव चार पाँच महीने बाद होने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारी करने लगे हैं। तो यूपी वाले लड़के को दिल्ली वाले लड़के क्या आए जो शक्ति ऐप है वो भाग गया है और उसी तर्ज पे वो भी अपने कार्यकर्ताओं से संपर्क करेंगे। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा डिजिटल चैनल इन खबर और उसे सब्सक्राइब कीजिए।